आसमानों से झांकते तुमने कितनी सदियां गुजार दी। अब धरती को बना लो अपना धाम, घर आ जाओ राम, घर आ जाओ राम। हमने रख दी है तुम्हारे भवन की आधारशिला, उसी अयोध्या में जहाँ तुमने जन्म लिया। घर आ जाओ राम, घर आ जाओ। अब तुम बेघर नहीं रहे, सरयू के तट फिर से तुम्हारे हुए। अवध के खेत, खलियान, पोखर, पनघट फिर से तुम्हारे हुए। पधारो अपने निवास में और क्षमा कर दो हमारी भूल को जो अंकित है इतिहास में। हमने वो सूरज अंधेरे में फेंक दिया जिसने पूरी सृष्टि को उजाला दिया। कैकेयी ने तो सिर्फ चौदह बरस का वनवास दिया था, हमने सैंतीस साल तुम्हें ताले में रखा और तुम्हें निर्वासित कर हमें क्या मिला? एक ऐसी दुनिया जहां खुले में भी दम घुटे। मानवता अहिल्या की तरह पत्थर हो चुकी है राम। तुम आके पैरों को छू दो तो शायद जी उठे। तुम तो सूर्यवंशी हो, हमें याद है तुम्हारा शौर्य, तुम्हारा साहस। न्याय के हाथ में धनुष था एक, और काटने के लिए अन्याय के सर थे दस। हे महानायक, मर्यादा पुरुषोत्तम, तुम्हारे बिन फीकी है अवध की शाम। घर आ जाओ राम, घर आ जाओ। हम वचन देते हैं तन मन और प्राण से कि तुम्हारा घर बनाएंगे बड़े शौक और बड़े शान से। दीवारें इतनी मजबूत होंगी कि भेदभाव का रावण भेद ना पाए। दरवाजे इतने ऊंचे कि ऊंच नीच के दानव से लांघा ना जाए। तुम्हारा शयन कक्ष वहां होगा जहां किसी बेबस की सिसकियां नींद में भी सुनाई दे। और तुम्हारी छत इतनी खुली होगी कि तीज का चंद्रमा और ईद का चांद दोनों दिखाई दे। तुम्हारी खिड़कियों पर बैठे परिंदे दोहराएंगे विश्व शांति की सरगम, और महल के प्रवेश द्वार पर लिखा होगा वसुधैव कुटुंबकम। एक आंगन भी होगा, वहां बैठकर गाए जाएंगे कीर्तन, भजन और खड़े होकर जन गण मन। तुम्हारी प्राचीरों पर जलती मशालें मौन घोषणा करेंगी कि अब कहीं किसी कमजोर का छप्पर फूंका नहीं जाए। सीता की रसोई भरी होगी अनाज और अनुराग से, ताकि राम की चौखट से कोई भूखा ना जाए। हमने रख दिया तुम्हारे भवन की नींव में।